नवस्कार मैं हूँ श्वेता सिंग और आप देख रहे हैं आज तक कुरोना से लड़ने की फाइनल तैयारी पूरी और नए साल की सबसे बड़ी खुशखबरी यानि कि सिर्फ वैक्सीन नहीं आया बलकि वैक्सीन को इजाज़त भी है और ये दिल्ली का गुरू तेक बहाद अजाम दिया गया है देश भर के अलग अलग राज्यों में हर जगह पर इस तरह के ड्राइरं सुए हैं जो ये बताते हैं कि हमारी तैयारिया कैसी है अभी तक जो तैयारिया सामने आ रही है वो एक ही संकेत दे रही है कि दुरुस्त है तैयारी अब है वैक्सीन लगने की करेंगे. झाल झाल देश को अब वाक्सीन मुबारक कल कोवी शील्ड आज स्वदेशी को वाक्सीन मुबारक यह एक बहुत अच्छी कवर है क्योंकि अब हमारा नया अगला कदम शुरू होता है कि हम यह सारी वैक्सीन अपने देश में सब लोगों को कैसे लगाएंगे वैक्सीन के खुशियां मुबारत वैक्सीन का ड्राइड रन है वो शुरू हो चुका है यह ड्री रन इसलिए कि हर दिन सो लोगो जो वैक्सीनेशन होना है वो किस तरह से तयार रहेंगे किस तरह से कोई दिकत ना होने पाया यहां पर आप देख सकते हैं यह एक पूरा वैक्सिनेशन संटर है यही पर वैक्सिन दी जाएगी यह पर आप एक वोलेंटर को देख रहे हैं जो इस वक्त बाहर निकल कर आ रहे हैं ड्रायरन का हिस्सा बनके यहां आप देख रहे हैं जो एक मेडिकल स्टाफ मौजूद है वो ड्रायरन खतम होने के बाद इनसे जानकारी ले रहे हैं कि आखेर आपको किसी तरह की कोई परिशानी तो नहीं हो रहे हैं वैक्सिन के टीके की इजाजत मुबारक जो प्रायरिटाइज की हुई है उनका पूरा रोलाओट करने का जो चैलेंज है हमारे देश में वो अप स्जूरू होता है और हम अमीद करते हैं कि जैसे यह वैक्सिन हमारे पास प्रूब हुई है वैसे और जो वैक्सिन फाइनल स्टेज में हैं वो भी आ जाएंगी जिस अगर वैक्सिनेशन से आती है तो वही सेफ और एफेक्टिव बात होती है पूरा देश एक साथ कोरोना से लड़ा पूरा देश अभी एक साथ कोरोना पर विजय की अंतिम लड़ाई का साक्षी बन रहा है तो अंदर आप गई क्या क्या हुआ वहाँ पर आपके साथ आप से पहले एंट्री से पहले तो प्रिकोर्शन मेजर लेने होते हैं लिया सब लोगों ने बोला पर जाने से पहले हैं संदीश करना है उंधर हमें किस नंबर पर कॉल करना है और यहीं बताया गया कि वेξीन लगाने के बाद आपको हाफ हावर एन्र वेट करना है जो उन्हों साथ कि अगर कुछ रियक्षिन होता है तो देवी लिनों डू संदिंग साथ ठीक से चल रहा है हमने लगबग 25 बेनेफिशिरी हर साइट पे दो साइट है तो लगबग 50 बेनेफिशिरी को आज टीका करन्ट देने की पूरी त्यारी परक्राइन टेस्ट कर रहे हैं अच्छा कि यहां पर वेक्सिनेशन किया जाना है वहां पर पर का जो फिंच्छन लगा रही थी महिला डॉक्तर क्या वह वह सिंबॉलिक या किसी और तरह array के तो ऐंजेश्म की थाली नहीं करना पड़ेगा तो भीड को थोड़ा कंट्रोल करना पड़ेगा और यह देखना पड़ेगा वैक्सिन कितना है उसके हिसाब से वह तो हमारे पास लिस्ट आएगा इतने को देना है तो आज जिनका लिस्ट है उतने का ही यह करना है मनजूरी मिलने का इंतजार था मनजूरी मिल चुकी है लेकिन वाक्सीन का उत्साह इतना बड़ा था कि टीका करन की तैयारियां उससे पहले ही शुरू हो चुकी थी पहले देश के चार राज्यों में ड्राइरन करा के ये देख लिया गया कि all is well और अब पूरा देश वाक्सीन के ड्राइरन के जर्ये जन जागरण का हिस्सा है सही माईनों में अब हिंदुस्तान वाक्सीन की बुलंद काम्यावियों के उपर खड़े होकर दुनिया से कह सकता है हपी न्यू येर दुनिया, हपी वाक्सीन येर दुनिया, हपी हिंदुस्तान के दमवाला येर दुनिया कि यह बहुत यह ची खबर है और जहां तक हमारा करोना से जंक चल रहा था इसमें कुछ हद तक हम लोगों को इसमें अपसफलता आप में मिलेगी आपको यह कभी भी नहीं भूलना चाहिए कि सबसे ज़्यादा अनुभव भारत में हैं हमारे ड्राइ रंस बड़े ड्राइ रंस हो चुके हैं स्मॉल पॉक्स इर्यडिकेशन में पोल्यो इर्यडिकेशन में बी-सीजी में और जब यह पहले ड्राइ रंस हुए थे आप उच का मकसद यही था कि जो चैलेंजेस आते उस दिन एक्चुल में वो प्रिवेंट हो सकें जैसे कि सबसे इंपॉर्टेंट है कि कम टाइम में ज्यादा लोगों को वैक्सीन लंग पाए एक दूसरा वैक्सीन वेस्टेज नहों क्योंकि अगर वो हम उसको प्रॉपर तरीके से य यार कैसी है यह कांटर नमबर वन जहाँ पर पूरी सूची होगी उन लोगों की जो आएंगे लोग यहाँ पर इस वेटिंग एरिया में बैठ सकते हैं इसके बाद जो भीतर दूसरे एरिया में आप दाखिल होंगे वहाँ पर कांटर नमबर टू आपको दिख रहा है जो क वो विन आप के जरीए जो लोग है वो सीधे सीधे connect कर सकेंगे और आगे तक उन्हें monitor किया जा सकेगा तो यहां उस counter number 2 पर वो चीज़े होने वाली है और उसके आगे जो है वो vaccine जो दिया जाएगा vaccination जब लोगों का होगा जो यहां पर लोग आएंगे जिनकी सूची है यहां पर यह भी बताया जा रहा है कि लगभग आधे घंटे तक इस वेटिंग एरिया में वो रहेंगे जहां पर उन्हें monitor किया जाएगा कि कहीं कोई side effects तो नहीं आपके आ रहे हैं जिस तरह का प्रिशिक्षन यहां पर medical staff का हुआ है एक ही बात पूरे आत्मविश्वास के साथ वो कह रहे हैं हम तयार हैं बस वाक्सीन आ जाए वाक्सीन दरने की शुरुवात हो जाएगी पूरे देश में इस पैमाने पर ड्राइरं येस पश्ट करता है कि सरकार की टीका करण तैयारी कितनी विस्तृत है राजिस्तर पर कैसे कैसे बंदुबस्त किये गए लेकिन यहां तक पहुँचने से पहले देश के चार बड़े राज्यों में ड्राइरं की मिनी रेहर्सल ह हो चुकी थी 25 सैंपल को ये वैक्सिनेशन की प्रक्रियार से लेया जाएगा हम आपको देखाते किस तरीके से पूरी प्रक्रिया होनी है सबसे पहले ये डेस्क है जो की कोवीड-19 की जो वैक्सिन सरकार ने जो एप्रूब किया जब वो फाइनली लगी गी तो इसी कमरे में जिन लोगों को लगाई जानी है वो वैक्सिन लगाई जाएगी वैक्सिन लगाई जाने के बाद एक एक्जिट रूट यहां पर बनाया गया है साल 2020 के अंतिम दिन प्रिधान मंत्री मोदी ने वाक्सिनेशन की तैयारियों को लेकर अच्छी खबर सुनाई और अब देश उसी खबर को और भी बड़े रूप में इंजोई कर रहा है साल 2020 में संक्रमन की निराशा थी, चिंताएं थी, चारों तरफ सवाल या निशान थे, 2020 की वो पहचान बन गई लेकिन 2021 इलाज की आशा लेकर के आ रहा है प्रधानमंत्री मोदी ने जो मीज जताई थी, देश के ड्रग कंट्रोलर जेनरल अफ इंडिया ने उसी पर विश्वास की मुहर लगा कर खुशियों का अनौपचारिक एलान भी कर दिया बहुत बहुत बढ़ाई दूंगा कि 2020 के कंपेरजन में 2021 के नवर्ष की शुरुवात एक खुशक अबरी से हुई है कि हमारे देश को ये वैक्सीन आज एप्रूव हुई है ये बहुत ही एतिहासिक स्टेप एप्रूवल मिलने का मतलब ये है कि ये कारवाई शुरू हो सकती है दो चार दिनों में ही क्योंकि अब जैसे कल से तो वो डमी जो चल रही है प्रैक्टिस कि कैसे कैसे इसका प्रोस की उपलब्दी हो जाएगी और ये बहुत महत्व पूर्ण चीज है भारत जैसा विशाल देश और उतनी ही बड़ी चुनोतियां उतनी सारी बीमारियां हमने बहुत बड़े पैमाने पर वाक्सिनेशन ड्राइब्स को अंजाम दिया है अभी कोरोना के समय जितना में चीजों को स्टोर किया जाता है लेकिन जिस पहली वाक्सिन को इजाजत मिली है वो तो दो से आठ डिगरी के बीच उसका तापमान मेंटेन करना है तो ये जो आईलर है यानि आइस लाइन रेफ्रिजरेटर इसमें उस वाक्सिन को रखा जाएगा वाक्सिन अरेंजमें है वो इन आईलर्ज में रखी जाएगी और और को भी यहाँ पर इंस्टॉल किया जाएगा और यहीं से यहीं पर इसी कक्ष में ऐसी ही देखें कई जगों को तैयार किया गया है और सब अपना जी जान लगाकर इस समय यही कोशिश कर रहे हैं कि एक भी चूक एक भी गलती नहों तो हर जगे पर आपको ऐसी ही तैयारी नजर आएगी वैक्सिनेशन रूम से टीका मिलने के बाद जब व्यक्ति बाहर की तरफ आएंगे तो उनको यहाँ पर ऑफिसर्स तैनाद भी मिलेंगे और उनको वेटिंग रूम की तरफ जाने कि ऑब्जवेशन जो रूम है अब टीका लगने के बाद यहां पर बैठने के लिए कहा जाएगा यहां पर जो आदे घंटे का समय होगा जब यहां पर बैठना होगा vaccination officers यहां पर यह देखेंगे कि किसी भी तरह का कोई side effect ना रहें किसी भी तरह का कोई गलत reaction उन्हें पर ना रहें पूरा जो प्रिकरिया है ठीका करण को वो पूरा हो जाएगा इस तरह के सेंटर्स जो हैं करीब साथ बनाएगे हैं यहां पर जैपूर में जहां पालग अलग इस तरह की प्रिकरिया पर चल रहे हैं तो आपको हमने पूरा बताया समझाया कि एक विक्टी अगर ठीका करण के लिए आता है जेकेलोन इस्पिताल में उसे कितना वक्त लगेगा और किस किस प्रोसेस से उसे गुजरना होगा एक नया इतिहास बनने को है और ये ड्राय रन उसी इतिहास के बनने से ठीक पहले की अंतिम प्रक्रिया इसके बाद विश्व का सबसे बड़ा टीका करण अभियान दुनिया देखेंगे और देखेंगी भारत के प्रबंधन को स्वास्य मंत्राले के अनुसार राज्यों ने अपने दो-दो शेहरों को चुना है इन दो शेहरों में वाक्सीन शेहर तक कैसे पहुंचेगी उस रास्ते और टाइम के रिपोर्ट तयार हो रही है शेहर से अस्पताल तक कैसे वाक्सीन जाएगी क्या रख रखाओ होगा कैसे वाक्सीन दी जाएगी ये सब भी देखा जा रहा है सरकार ने वैक्सिनेशन को लेकर जो कोविन मोबाइल आप बनाया है उसका भी ट्राइल है दरसल इसी आप के जरिये जिने वैक्सीन देनी है उन्हें मेसेज आएगा और फिर अधिकारियों और स्वास्तियकर्मियों को डोज की प्रक्रियाप पूरी करनी होगी आप दो बाते देखेंगे एक तो बात यह है कि हिंदुस्तान के लिए ये पहली वार नहीं है कि इतनी के बड़ी ड्राइव हो रही है वैक्सिनेशन के लिए यह हमारे हाँ पहले भी हमने कई वार यह शिकस्त दी है वाइरस इसको हिंदुस्तान में वो capability है और इसकी planning जो है वो काफी दिनों से काफी हफतों से चल रही है भारत के vaccination कारिकरम पर दुनिया की नजर है और किसी भी चूप का मतलब देश की छवी के लिए नुकसान दायक हो सकता है दूसरे vaccination को लेकर जिस तरह की अब वाहों और ध्रमों को फैलाया जाना शुरू हो चुका है उसके कारण अंतिम समय में गलती की गुंजाइश नहीं छोड़ी जा सकती किसी को बुरा दिखाने के लिए सामान्य मानिवी का कितना नुक्षान हो रहा है इसकी परवा किये बिना न जाने अंगिनत काल्पनिक जूप फैलाये जाएंगे कुछ मात्रा में तो सुरू भी हो चुके हैं और भोले भाले गरीब लोग या कुछ बदिरादे से काम करने वाले लोग बड़े कन्विक्शन के साथ इसको फैलाते हैं मेरा देश्वासियों से आगर होगा कि कोरोना के खिलाब एक अंजान दुश्मन के खिलाब लड़ाई है कि अफ्वाओं के बाजार गर्म नहोने दें हम भी सोचिल मिडिया में कुछ भी देखा भी ना फॉरवर्ड न करें हम यह कहते हैं कि ICMR इस पात पर वजाहत करे कि क्या उसके अंदर सुवर की चर्वी है या नहीं है अगर यह नाजाइज और हराम चीज है और यह पक्की बात है तो मैं तो यह कोंगा कि नाजाइज चीज का इस्तेमाल नहीं होना चाहिए चूंके और भी पेथिया और भी इलाज मौजूद वाइरस के नए नए स्ट्रेंज मिलने और रोज भारत में उसके संक्रमितों की संख्या बढ़ते जाने के कारण देश की चिंता स्वाभाविक है और ये चिंता बार-बार कह रही है कि समय कम है काम बहुत ज्यादा इसलिए इन ड्रायरंस को्ट जिला अस्पतालों, सामुदायक स्वास्थिय पेन्दरों या प्रातमिक स्वास्थिय देख्भाल केन्दर शेहरूं के अलावा निजी स्वास्थिय सुविधा और गाउं त जुनौती सामने आए तो समय रहते हैं योजनाओं में जरूरी बदलाव कर लिये जाएं। और इसी में वो कारण छुपे हैं कि आखिर क्यूं कोवी शील्ड को ही सबसे पहले इजाज़त दी गई। इंतिजार पल पल का था जो धीरे धीरे जितना घटता गया उसकी व्याकुंता उतनी ही बढ़ती गई। सीरम इंस्टिट्यूट की कोवी शील्ड पर अधिकतर लोग अपना दाव लगाए बैठे थे कि उसे ही सबसे पहले मनजूरी मिलेगी और उसके ठोस कारण भी थे। दिसंबर 2020 में केंद्रे ड्रग स्टांडर्ड कंट्रोल ओगनाइजेशन की एक्सपर्ट कमिटी के सामने तीन वाक्सीन के आपात इस्तिमाल की अनुमती मांगी गई थी। जिन में भारत बायोटेक की स्वदेशी को वाक्सीन तीसरे चरण की ट्राइल में थी। अमेरिका की फाइजर कंपनी ने प्रेजेंटेशन नहीं दिया था लेकिन उसका आधार ब्रिटन में मिली मनजूरी थी। पुडे के सीरम इंस्टिट्यूट में बनने वाली कोवी शील्ड वाक्सीन को आक्सफर्ड उनिवर्सिटी और ब्रिटन की दवा कंपनी आस्ट्राजेनिका ने मिलकर बनाया है। इस वाक्सीन को भी ब्रिटन ने एमिजनसी इस्तमाल की अनुमती दे दी जिससे भारत में बनी इस वाक्सीन को मनजूरी की सबसे ज्यादा उम्मीद थी। इस वाक्सीन के करीब 100 करोर डोसेज की सप्लाई कम आये वाले देशों में होनी है। दॉलर से कम है जबकि अमेरिका की फाइजर और मॉडर्णा कम से कम 6 गुना ज्यादा कीमत वसूल रही दूसरी बड़ी बात इस वाक्सीन को आसानी से स्टोर किया जा सकता है इसमें ज्यादा ताम ज्याम नहीं है इसे आसानी से फ्रिज में रखा जा सकता है फाइजर और मॉ लोगों तक पहुंचा सकता है वो विशील जिस इंस्ट्टूट में बनी है वहां अलग-अलग बीमारियों की करीब 20 वाक्सीन और बनती हैं दुनिया के लगपद 60 प्रतिशत बच्चों को इस इंस्ट्टूट में बनी कोई न कोई वाक्सीन ज़रूर लग चुकी होती है सत्तर प्रतिशत वाक्सीन भारत में ही बनती है सीरम इंस्ट्टूट दुनिया के सबसे बड़े वाक्सीन मेकर में से एक है और कोविड-19 की वाक्सीन यहां उमीद से भी तेज रफ्तार से बन रही है यह लग बग ऐसे 2000 करोड की स्टॉक हमने बनाई है 25 मिलियन लोग को टिका लगा सकता है क्योंकि यह 50 मिलियन डोज है दो डोज की वैक्सीन है तो इसलिए 25 मिलियन लग बग लोगों को यह टिका लगा सकता है वैक्सीन कल तक खौब थी लेकिन अब एक हकीकत है और जो सवाल सबके मन में था कि इतनी बड़ी आबादी को कैसे टिका लगेगा उसका फ्रबंद भी सरकार ने युदिस्तर पर कर रखा है जल्द ही देश के पास कई और वाक्सीन के मन्जूरिया होंगी इतना जरूर है कि वैक्सीनेशन के बाद भी लोगों की जिम्मेदारिया कम नहीं होंगी कुछ नियम और सकती से फॉलो करने हो सकते हैं पहले मैं कहता था दवाई नहीं तो डिलाई नहीं लेकिन अब मैं फिर से कह रहा हूँ दवाई भी और कड़ाई भी कड़ाई भी भरतनी है और दवाई भी लेनी है दवाई आ गई तो सब छूट मल गई यह ब्रह्म में मत रहना दुनिया यही कहती है वैज्यानिक यही कहते हैं और इसलिए अब मंत्र रहेगा हमारा 2020 का दवाई भी और कड़ाई भी कि रुकने चोटे से ब्रेक के लिए ब्रेक के बाद जब लोटेंगे तो आपको बताएंगे कि यह पूरी जो प्रक्रिया है ड्राइरंस की वज़े से कितनी फूल प्रूफ हो चुकी है और साथ ही यह वैक्सीन कितनी सुरक्षित है कोरोना की शुरूआत से हमने देखा कि एक तरफ देश लॉकडाउन में रहा लेकिन फ्रंट लाइन वोकर्स और स्वास्त्य कर्मचारी दोनों हमेशा आगे आगे रहे इसलिए सबसे ज्यादा खतरा इनहीं पर रहा हमेशा लेकिन अब वो समय आ गया है जब वाक्सिनेशन की ड्र 60 centers को चिन्नित कर लिया गया है जहां पर यह ड्राइव होगी और उसमें दिल्ली का यह शुनेवास्पूरी का maternity home, जहां पर पूरी तरीके से उसका काया कल्प किया जा चुका है यहां पर यह जो तैयारिया हो रही है और वहां पुणे में वो सीरम Institute जहाँ पर वो वाक्सि आते हैं वहां की तैयारियां किस तरीके से वो छोटी-छोटी शीशियां जीवन दाइल बन रहे हैं कि बहुत इंतजार किया है दुनिया ने वैक्सीन का अब तक तस्वीरों में ही देखी है काच की जगमगाती छोटी-छोटी के शीशियां आज हम आपको लेकर चलेंगे वहां जहां तयार हो रही है हमारी दो-डोज जिंदगी की हर शीशी में करूर उन लोगों की आस है हर शीशी में करूर उन लोगों का विश्वास है हर शीशी दुनिया के लिए अनमोल है हर शीशी बेहतर जिंदगी की एक उम्मीद उम्मीद तो कर सकते हैं और होना भी चाहिए क्योंकि आज बहुत बड़ा दिन है मैं भी इस ट्राइल का हिस्सा था नौ मेने पहले जब हमने ये ट्राइल में रिसा लेने का करोना की लड़ाई भारत ने काफी बैतर ढंग से अब तक लड़ी जिसकी गवाही आंकडे खुद बखुद दे रहें जब भारत में एक दिन में 5091 केस आये तब सही होने वाले मरीजों का रिकवरी रेट 49.36 प्रतिशत था और जब प्रतिदिन केस दोगने हुए यानि 10,866 तब देश का रिकवरी रेट 56.44 प्रतिशत रहा लेकिन एक समय जब संक्रमण की संख्या देश के माथे पर चिंताओं के बल डालने लगी और केस 95.432 तक महुचे तब 94.49 प्रतिशत के रिकवरी रेट ने लड़ाई जीतने के विश्वास को हारने नहीं दिया अब जब लड़ाई सफलता से टीका करण की है तब भी देश पूरी तरह तयार दिख रहा है जो एक शुब संकेत आईए अब आपको दिखाते हैं कि पुड़े की सीरम इंस्टिट्यूट में कैसे बन रही है कोविशील वाक्सीन हम आपको बताएंगे कि क्यूं है भारत में निर्मत वाक्सीन दुनिया की केम चेंजर क्यूं है भारत में बनी वाक्सीन इस्तमाल के लिए सुरक्षित वाइरस के नए स्ट्रेन पर कितनी कारगर है ये वाक्सीन कितने की पड़ेगी ये वाक्सीन कैसे तैयार की है जिंदगी की उमीद वाली वाक्सीन आईए चलते हैं सीरम इंस्ट्रिट्यूट, पुड़े और तलाशते हैं हर सवाल का जवाब तो एक कोवी शील जो वैक्सीन है उसे चुनने की बहुत सारी वजहे थी जो हमने आपको बताई है लेकिन इसके साथ ही ये भी आपके मन में सवाल उठ रहा होगा कि जब सरकार जो ये वैक्सिनेट कर रही है उसकी प्रक्रिया के साथ-साथ क्या एक आम इंसान को जो उस सूची में शुरुआत में नहीं है क्या उसे मिल सकती है ये वाक्सीन और अगर मिल सकती है तो उसकी कीमत क्या होने वाली है ऐसे ही तमाम सवालों के जवाब देखिए जब वाक्सीन पर भरोसे का सवाल आता है तो दो बाते मन में आती है क्या वाक्सीन ठीक तरे से बन रही है और क्या वाक्सीन से कोई साइड एपेक्ट तो नहीं होगा आएए पहले ये जान लेते हैं कि क्यों वाक्सीन के बनने को सुरक्षित माना जा रहा है तो यह फाइनल स्टेज है, प्रोड़क्ट जो बनता है और यह वाइल में फिल होता है, सील होता है, उसके बाद यह हाई स्पीड कैमरा जो आप देख सकते हैं, सब वाइल को अलग अलग तरीके से एक्जैमिन करते हैं कि कुछ अंदर तो ना हो, पार्टिकल, दूर, कुछ भ सबसे बहुत इंपोर्टन है, लोगों की सेफटी, यह सारे अच्चेप्टेड वाले है, मैं एक उठा सकता हूँ, तो यह अच्चेप्टेड है, और इसके बाद आप इसको फिर, तो इसके बाद लेबलिंग होगा, और फिर बॉक्स में पैक होगा, उसके साथ वो ड्राइ होगा कि पोल्चेन में मेंटेन कर सकते हैं, और फिर रिफ्रिजरेटेड ट्रक्स में, एसी के ट्रक्स में, पूरी देश में जाएगा और गवर्मेंट के कोल रूम्स में स्टॉर होगा, अब बताते हैं आपको कि क्यों कोवीशील वाक्सीन पर भरोसा किया जा सकता है, इसलिए हम आज भी ड्रग कंट्रोलर से परमिशन के सिच्वेशन में है, जो वो सब ये रिव्यू कर रहा है, बीटेल में जा रहा है, और ये जो वैक्सीन हम बना रहे हैं, बिलकुल सेफटी का सबसे हाइस प्रायरिटी ये हमें, इसमें हमने रिसर्च किया है, नव मैने गयले हैं इसमें, और जो भी साइड एफेक्स छोटे मोटे होते रहते हैं, वो सब वैक्सीन के साथ होते हैं, हमें ये हमेशा याद रखना चाहिए, कि सब वैक्सीन में थोड़ा फीवर, थोड़ा हेडेक, वो तो होई सकता है, मगर कोई भी खत्रा, जान को खत्रा नहीं ह हम यहाँ एक बार फिर कि आपको बता दें कि वैक्सीनेशन के कुछ नियम है, और जब तक उन नियमों का पालन पूरी तरह से नहीं किया जाएगा, खत्रा बना रहेगा, यानि दवाई के साथ नियमों की कड़ाई बहुत ज़रूरी रहेगी सीरम इंस्टिटूट की जस वैक्सीन को मन्जूरी मिली है, उसकी डोज को लेकर भी कुछ नियम, और उनका बेहग साथानी से पालन, वैक्सीनेशन की पूरी प्रक्रिया को कामयाब बनाने के लिए बहुत ज़रूरी होगा ऐसे ही लगवा नहीं सकते हैं, तो आपको सिर्फ डॉक्टर के पास या हॉस्पिटल के पास जाके यह लेनी पड़ेगी सीरम इंस्टिट्यूट पुणे के सीयो अधार पुनावाला का ये भी कहना है कि वैक्सीन की आपूर्ती सरकार की जरूरत से की जाएगी लेकिन आने वाले समय में वो मेडिकल स्टोर्स पर भी जल्द ही मिलना शुरू हो सकता है और तब वाक्सीन को लेकर तीमत भी तै की गई पहले तो गवर्मेंट को हम 200 रुपिये में पर डोस देंगे मतलब एक आदमी को 400 रुपिये में मिलेगी वो गवर्मेंट को special price दे रहे क्योंकि government करोड़ो डोस लेने वाली है ऐसे special price दिये है private supplies में जब 2-3 महने बाद आएगी तब एक आदमी को एक हजार रुपिये एक डोस के लिए देना पड़ेगा उसमें वो retailers को 200-300 रुपिये मिलेगी और हमें हमारे हाथ में 600 या 700 रुपिये मिलेगे सरकार को व्यापत कारिक्रम चलाना है इसी के चलते सारे बिंदूों का अध्यायन कर लिया गया और जरूरी इंतजामात किये जा रहे हैं देश को बहुत बड़े पैमाने पर वाक्सीन की जरूरत पड़ेगी लिहाजा ये भी संभग है कि जल्द ही कुछ और वाक्सीन को भारत में आपात मन्जूरी मिल जाए जो रशिन वैक्सीन है स्पटनिक जो डॉक्टर रेडी लैब जो है जिसके उपर ट्राइल कर रहा है वो भी काफी एडवांस स्टेज पे है उसका भी डेटा आने वाले कुछ हफ़तों में निकल आएगा तो इसलिए हमारे को हिंदुस्तान में उमीद ही है कि जो ये सिरम इंस्टिट्यूट बना रहा है जो भारत बायो टेक बना रहा है और अगर जो स्पटनिक भी खरा उत्रा तो ये हमारे पास तीन आप्शन आ जाएंगी तेश दुनिया के तमाम डॉक्टर्स वैक्सीन की ख़वरों से खुश हैं और किसी भी तरह की अभवास से सावधान रहने की ताखीद कर रहे वाक्सिन को लेकर जो ड्राइरंस चर रहा है वो सफल ही है और संकेत भी अच्छे दे रहाएं, लेकिन वाक्सिन को लेकर इसकी एफिकसी को किस तरह के संकेत हैं स्वास्य मंत्री डॉक्टर हर्श मर्धन जब गुरुतेग बहादूर अस्पताल में ही आये यहाँ पर ड्राइरंस का जाइजा लेने के लिए उन्होंने यह सपश्ट कर दिया कि देश में सबको फ्री वाक्सीन मिलेगी लेकिन यह फ्री वाक्सीन की जो बात होती है तो वो ह है जब तक सरकार की यह ड्राइब चल रही है आम लोगों तक पहुंचने पर भी कोवी शील्ड कम से कम बाकी वाक्सीन की तुलना में बेहत सस्ती वाक्सीन है लेकिन क्या सस्ते होने के कारण इसके प्रभाव पर कोई असर पड़ेगा क्योंकि मन में एक आम सा सवाल यह बार बार लोगों के मन में उठ रही है वो यह कि कोवी शील्ड सस्ती है तो क्या ऐसा तो नहीं होगा कि यह ज्यादा प्रभावशाली नहों आईए आपको कोवी शील्ड की क्षमता बताते हैं ऊक्सफर्ड वाक्सीन की ओवराल एफिकसी सकतरतुशत तक प्रभावी लेकिन जानकारों का मानना है कि कोई भी वैक्सीन अगर पचास प्रतिशत से ज्यादा प्रभावी है तो सिक कारगर बाना जाता है United Kingdom में जो ट्राइल हुआ उसमें निकल के आया कि वैक्सीन की एफिशेंसी तब ज्यादा है अगर शुरू में आधा डोज लगे और बाद में पूरा डोज यह 50% 100% का क्या लोजिक है यह थोड़ा confusion था actually जो point इसमें है कि जो आप पहले डोज और दूसरी डोज में थोड़ा और gap रखे दो तीन माइने के बाद आप जो second dose लेंगे तो उसमें वो ग्रूप में यह 90% efficacy का result आया था यह बहुत interesting point है कि हमारी vaccine भी 90% efficacy है और यह आदा dose और full dose का confusion हम इसमें नहीं डाल रहे हैं कि हम भी जो अभी license के लिए जाने वाले हैं वो full dose के लिए रहने वाई आप कहरें कि आपकी जो vaccine होगी वो दोनों बारा पूरा dose लागाएंगे जो UK में हो रहा है कि half dose full dose वो इंडिया में नहीं रहेगा इंडिया में full dose रहेगा हम खाली सिरफ इतना recommend करेंगे लोगों को के पहले dose और दूसरे dose में थोड़ा gap रखे और दो तीन महीने के बाद जो second dose लेंगे आप तो फिर यह efficacy का result बहुत अच्छा है और यह हम recommend नहीं पर पहला टीका लगा दो महीने पहले दूसरा टीका दो तीन महीने बाद बीच में क्या होगा मेरा बीच में आपको protection मिलेगी कितनी protection बहुत सारी protection मिलेगी हमने देखा है कि पहले dose में भी बहुत सारी protection लगती है लगब 80% की लोग जो पहला dose लेते हैं उनको दूसरा dose लेने की भी जरूरत नहीं है मगर यह हम शौरिटी से नहीं बोल सकते कि किसको क्या effect होगा इसलिए सब लोग को दो dose जरूरी लेना जरूरी है उक्सवर्ड वाक्सीन के फाइनल ट्राइल के जब नतीजे आये थे तो ये बताया गया था कि बड़े ग्रूप में हुए ट्राइल में जब ऑक्सवर्ड की वाक्सीन के दो डोज एक महीने के अंतराल पर दिये गए तो वाक्सीन बासिट प्रतिशत्तक प्रभावी साबित हुई एक छोटे कूप को जब वाक्सीन की एक डोज और फिर एक महीने में आधी डोज दी गए तो ये 90 प्रतिशत्तक प्रभावी साबित हुई हाले कि अब तक इसका कारण नहीं पता चला है कि कम डोस देने पर वैक्सीन ज्यादा प्रभावी क्यों है ब्रिटिन में कई अधिकारी ये भी कह रहे हैं कि अगर इस वैक्सीन की दो डोस के बीच तीम महीने का अंतर रखा जाए यानि तीम महीने मे दूसरी डोस दी जाए तो ये वैक्सीन असी प्रतिशत तक प्रभावी है वहां वैक्सीन के दो डोस वाले इलाज को अप्रूवल मिला है अब वैक्सीन भी है और टीका करण की तैयारी भी अंतिम रूप में हम सब के लिए तो अलग-अलग त्योहार रहे वैक्सीन का इंतजार रहा उम्मीदे रही लेकिन जो डॉक्टर्स हैं वो लगातार अपने प्रिशिक्षण में इस पूरी परक में कि कहीं हमें आपको कोई दिक्कत ना आने पाए वैक्सिनेशन की शुरुआत हो तो समूचे देश को इसका फाइदा मिले और पूरा भारत कुरोना मुक्त हो जाए तो इनकी तैयारियां तो लगातार जारी है और इनके अभी चुनोतियां भी इनके सामने हैं हम सब खुशी बना सकते हैं कि वैक्सीन को इजाज़त मिल चुकी है और अब जिम्मेदार हाथों में हमार अभी के लिए इतना ही देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए आज तक नमस्कार मैं हूँ अंजना ओमकश्यप हमें उमीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा लेटेस्ट खबरों के लिए यूँ ही देखते रहिए आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले